कनाडा के बाद ऑस्ट्रेलिया ने भी बड़े चेंज कर दिए हैं अपनी स्टूडेंट वीज़ा पॉलिसी में, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का स्टूडेंट वीज़ा हमेशा ट्रिकी रहा है और ऑस्ट्रेलिया ने हमेशा जेन्युइन स्टूडेंट्स को प्रेफरेंस दिया। आज से कुछ समय पहले ऑस्ट्रेलिया एक सिस्टम को फॉलो करता था, उस सिस्टम को ऑस्ट्रेलिया ने चेंज कर दिया। किसी भी कंट्री का अगर आप स्टूडेंट वीज़ा लगाते हो उसमें एक एसओपी लगती थी, अब ऑस्ट्रेलिया ने एसओपी को रिमूव कर दिया है। ऑस्ट्रेलिया ने कुछ समय पहले कहा था कि हम वीज़ा कैपिंग कर रहे हैं, लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट लेंगे जैसे कनाडा ने कहा था, बट अब जो ऑस्ट्रेलिया ने वो कैप है वो हटा दी है। नए रूल्स इंट्रोड्यूस किए हैं, कौन-कौन से नए रूल्स हैं, कैसे वो वर्क करेंगे। अगर ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा आने वाले दिनों में लगाना है, स्टडी वीज़ा आने वाले दिनों में आसान भी होगा, रिफ्यूज़ल रेट भी कम होगा और बड़े नंबर्स में लोगों का ड्रीम भी कंप्लीट होगा ऑस्ट्रेलिया स्टडी वीज़े का। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मेरी रिक्वेस्ट है, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। किसी भी तरह की वीज़ा फाइलिंग में हेल्प चाहिए, आपकी कोई क्वेरी है तो हमारा नंबर यहाँ पर फ्लैश कर रहा है, you can contact us any time. GST genuine student test Australia ने इंट्रोड्यूस किया है। पहले बहुत समय से कहा जा रहा था कि ऑस्ट्रेलिया इंट्रोड्यूस करेगा, फाइनली उन्होंने ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च से ये इंट्रोड्यूस कर दिया। और इसमें जो बड़ा चेंज किया है, अब आपको स्टेटमेंट ऑफ पर्पस लगाने की ज़रूरत नहीं है, एसओपी की रिक्वायरमेंट ख़त्म कर दी। क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की एसओपी को लेकर हमेशा एक इशू रहा था कि लिमिटेड नंबर की लगानी है, इसमें वर्ड्स ज़्यादा नहीं होने चाहिए। अब अगर आपने ऑस्ट्रेलिया का स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करना है तो आपकी एसओपी नहीं लगेगी। आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपसे। फॉर एग्जांपल, जैसे हम कोई वीज़ा एप्लीकेशन रेडी करते हैं, उसकी इनिशियल स्टेज में कुछ क्वेश्चन होते हैं, उस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आने वाले दिनों में और भी इस चीज़ के ऊपर क्लैरिटी आएगी, बट ये बड़ी क्लैरिटी ऑस्ट्रेलिया ने कर दी है कि अब स्टूडेंट वीज़ा में आपको एसओपी नहीं लगानी है। दूसरा चीज़ है कि आपको एक डेक्लेरेशन देना पड़ेगा। डेक्लेरेशन का मीनिंग आप समझते हो कि जो चीज़ आपने डिक्लेयर कर दी वो आपने ऑनेस्टली डिक्लेयर करनी है। बाद में भी उस चीज़ की वेरिफिकेशन हो सकती है, चाहे आपकी फंडिंग को लेकर हो, प्रीवियस एजुकेशन को लेकर हो, आपके वर्क एक्सपीरियंस को लेकर हो, किसी भी चीज़ की अगर डिक्लेरेशन उसमें मांगते हैं, ठीक है, वो आप बाद में मिसमैच पाई जाती है तो आपका बड़ा नुकसान हो सकता है। इसको उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। नेक्स्ट, जो कैपिंग, ऑस्ट्रेलिया का सक्सेस रेट बढ़ेगा डेफिनेटली, ठीक है, आने वाले दिनों में। ऑस्ट्रेलिया ने पहले कहा था कि हम जी लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट लेंगे, इमिग्रेशन को लिमिटेड करेंगे, टेम्परेरी रेजिडेंट जो लोग हैं उनकी कैपेबिलिटी लिमिटेड करेंगे, बट अब ऑस्ट्रेलिया ने कैपिंग, जो नए रूल्स आए हैं उनके अकॉर्डिंग वीज़ा के ऊपर कोई भी कैपिंग नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हैं। तीन चीज़ों का ध्यान रखना है अगर सक्सेसफुली वीज़ा लेना है।
हर एक कंट्री के वीज़ा का एक रूल एंड रेगुलेशन होता है। तो सबसे पहला स्टेप है राइट सिलेक्शन ऑफ कोर्स। अगर स्टार्टिंग पॉइंट अच्छा होगा तो डेफिनेटली एंडिंग पॉइंट भी अच्छा होगा। दूसरा, उस कोर्स के लिए, उस आपके सपने के लिए आपके पास फंडिंग कहाँ से आ रही है वो बहुत मैटर करती है। तो फंडिंग जेन्युइन होनी चाहिए, ट्वेंटी लाख की फंडिंग वुड बी इनफ, बाकी कोर्स के ऊपर डिपेंड करता है। थर्ड है टेक्निकल कुछ क्राइटेरिया ऑस्ट्रेलिया ने किए हैं, प्रेजेंटेशन अच्छी देनी होगी, डॉक्यूमेंटेशन फेक नहीं यूज करना है, जैसे ऑस्ट्रेलिया हमेशा कहता है कि हमें जेन्युइन स्टूडेंट चाहिए। तो ये कुछ बड़े चेंजेस हैं, आने वाले दिनों में और भी चीज़ें आएंगी तो मैं आपके साथ डेफिनेटली शेयर करूंगा। तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना ताकि जो मैक्सिमम लोगों तक पहुंच सके। तीन बड़े चेंजेस, जीएसटी इंप्लीमेंट हो गया है, एसओपी की ज़रूरत नहीं है, स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर जो कैपिंग है वो ऑस्ट्रेलिया ने हटा दी है। Thank you.